SUPRIYA EDUCATION HUB YouTube channel पे स्वागत करती हूँ। आज के वीडियो में हम लोग क्या देखने वाले हैं, कल आप लोगों का chemistrysubsidiary का एग्ज़ाम है, तो मैं सोची कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों को करवा दूँ ग्रुप बी का। बहुत सारे स्टूडेंट का यही डिमांड था। तो चलिए आज के वीडियो में हम लोग काम मतलब जो भी पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे, वो तो बात की बात है, लेकिन अगर आप लोगों का क्वेश्चन बैंक 2019 का chemistrysubsidiary का सॉल्यूशन का क्वेश्चन बैंक के सॉल्यूशन, क्योंकि आप लोग देख रहे होंगे एग्जामिनेशन में ज़्यादा क्वेश्चन 2019 से ही आ रहा है, तो आप लोग को अगर 2019 के क्वेश्चन बैंक का सोल्यूशन चाहिए होगा तो मैं टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कर दी हूँ, तो आप लोग वहाँ से ले सकते हैं, खरीदने की ज़रूरत नहीं है। ओके, तो चलिए मतलब कि आप फ्री में मैं आप लोगों को टेलीग्राम पे शेयर कर दी हूँ, आप लोग जाके वहाँ से रिवीजन कर सकते हैं। लेकिन अभी हम लोग पढ़ेंगे क्या, वर्नर कोऑर्डिनेशन थ्योरी, और भी बहुत कुछ पढ़ेंगे। पहले वर्नर वर्नर कोऑर्डिनेशन थ्योरी जो है ग्रुप बी का है, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको देखिए। In 1893 Werner produced a theory to explain the structure, formation and nature of bonding in the coordination compound. तो देखिए 1893 में वर्नर नाम के साइंटिस्ट जो थे वो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड के स्ट्रक्चर, फॉर्मेशन और नेचर बताने के लिए एक थ्योरी को प्रोड्यूस किए, जिसे हम लोग वर्नर कोऑर्डिनेशन थ्योरी के नाम से जानते हैं। देखिए सबसे पहले हिंदी में समझिए आप लोग, फिर इंग्लिश में लिख लीजिएगा जो भी लिखना होगा दुनिया संसार का बात। वर्नर कोऑर्डिनेशन थ्योरी क्या है, एक वर्नर साइंटिस्ट है जो कि एक थ्योरी दी है किसके लिए, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड के स्ट्रक्चर, नेचर, फॉर्मेशन जानने के लिए। तो वही हम लोग का होता है क्या, वर्नर थ्योरी। इस थ्योरी में कहा क्या क्या गया गया है ये ध्यान दीजिए। This theory known as Werner theory of coordination compound. अब देखिए जो मतलब कि उस थ्योरी को वर्नर दिए, इसलिए उनके नाम पे ही उस थ्योरी का नाम पड़ गया वर्नर कोऑर्डिनेशन थ्योरी। तो Werner was the first inorganic chemist to be awarded the Nobel Prize for chemistry in nineteen hundred thirteen. Werner जो थे ना, उनको इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के लिए नोबेल, जो सबसे पहला जो है ना, उनको नोबेल प्राइज दिया गया था, ओके, दो उन्नीस सौ तेरह में। तो ये भी याद रखिएगा, वर्नर को नोबेल प्राइज मिला था 1913 में। He study many complex compound obtained from the reaction between cobalt chloride and ammonia. The postulate of Werner theory. तो अब देखिए आप लोगों का इसका पोस्टुलेट क्या है वर्नर थ्योरी का। तो the central metal of coordination compound exhibits two type of valence. तो आप लोगों का जो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड होता है उसमें सेंट्रल एटम होते हैं ना, तो जो सेंट्रल एटम होते हैं ना वो उस दो टाइप का वैलेंसी रखता है, एक रखता है प्राइमरी वैलेंसी, एक रखता है सेकेंडरी वैलेंसी। तो सबसे पहले याद रखिए, देखिए वर्नर थ्योरी पर रहे तो सबसे पहले जान गए क्या, 1893 था, जो भी ईस्वी था, हाँ 1893 था। 1893 में वर्नर जी जो है ना वो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड के स्ट्रक्चर, फॉर्मेशन और उसका नेचर बताने के लिए एक थ्योरी का थ्योरी बताए थे, उसी को हम लोग वर्नर कोऑर्डिनेशन थ्योरी के नाम से जानते हैं। और ये भी जान लिए कि 1913 में वर्नर थ्योरी को इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के लिए नोबेल प्राइज भी दिया गया था। ओके, अब हम लोग इसका जानेंगे। देखिए थ्योरी अगर कोई देता है तो उसमें कुछ कुछ बात बोला होगा ना, हाँ हाँ ऐसा होता है, ऐसा होता है, दिस टाइप का थ्योरी इसी टाइप का होता है। ओके, तो हम लोगों का सबसे पहला बात जो बोले, पहला बात बोले कि जो सेंट्रल एटम होता है कोऑर्डिनेशन कंपाउंड का, वो एक से ज़्यादा मतलब कि दो टाइप का वैलेंसी जो है ना, दो टाइप का वैलेंसी रखता है जो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड होता है वो। तो दो टाइप का कौन कौन दो टाइप का रखता है? तो पहला रखता है प्राइमरी वैलेंसी, दूसरा रखता है सेकेंडरी वैलेंसी। तो प्राइमरी वैलेंसी क्या कहता है? Primary valency are those which a metal exhibits in the formation of simple salt. तो जब हम लोग का सिंपल साल्ट होता है ना, तो उसमें प्राइमरी वैलेंसी वो होता है जो हम लोगों का मेटल जो है ना एग्जिबिट करता है, वो हम लोग का प्राइमरी वैलेंसी कहलाता है। जैसे एन ए सी एल में N A plus U S, ये हम लोग का एन ए मेटल है, तो ये हम लोग का प्राइमरी वैलेंसी कहलाएगा। Okay, in modern terminology it in modern terminology it represents the oxidation number of metal. अभी जो हम लोग का टर्मिनोलॉजी अभी जो हम लोग यूज करते हैं ना, वो उसके ऑक्सीडेशन नंबर से हम लोग उसको जानते हैं। The primary valency are ionizable, तो इसका जो प्राइमरी वैलेंसी होता है ना उसको आयोनाइज किया जा सकता है। उसके बाद सेकेंडरी वैलेंसी है, तो secondary valency of metal is either negative ion और न्यूट्रल मॉलिक्यूल और बोथ। जो हम लोग का सेकेंडरी वैलेंसी होता है ना मेटल का, वो निगेटिव भी हो सकता है और न्यूट्रल भी हो सकता है। In modern terminology it represents the coordination number of the metal. तो देखिए आप सभी को शायद शायद कोऑर्डिनेशन नंबर निकालना आता होगा, शायद ऑक्सीडेशन नंबर या निकालना आता होगा, मुझे कंफर्म तो पता नहीं है क्योंकि मैं आप लोगों को पढ़ाई नहीं ना हुई हूँ इसलिए। तो ऑक्सीडेशन नंबर जो होता है वो प्राइमरी वैलेंसी होता है और कोऑर्डिनेशन नंबर जो होता है वो सेकेंडरी वैलेंसी होता है, और सेकेंडरी वैलेंसी जो होता है ना वो नॉन आयोनाइजेबल होता है। ओके, तो इस बात का आप लोग ध्यान रखिएगा। तो ये हम लोग का क्या था, वर्नर थ्योरी था। आप लोग वर्नर थ्योरी देख लिए। अब हम लोग देखेंगे बाकी भी और क्या क्या है क्वेश्चन, और हम लोग पढ़ लेते हैं इंथैल्पी। देखिए आप लोग को एक्सप्लेन करने के लिए पूछा जाता है, एक्सप्लेनेशन में देने के लिए इंथैल्पी हो गया, डिग्री ऑफ फ्रीडम हो गया, degree of freedom sorry degree of freedom दूसरे आदमी में देगा, मतलब अलग अलग ग्रुप में अलग अलग पूछेगा, मतलब इसी टाइप से पूछेगा आप लोग का। ओके, जस्ट वेट, मैं डाटा ऑफ करती हूँ। चलिए देखिए हम लोग क्या देख रहे थे, सॉरी वीडियो पॉज करना भूल गए। अच्छा देखिए क्या है, इंथैल्पी है। तो इंथैल्पी क्या होता है, enthalpy is the measurement of energy in a thermodynamic system. तो सबसे पहले ये समझिए, अगर आप लोग को इंथैल्पी के बारे में कुछ भी पूछेगा तो आप लोग इतना समझ लीजिएगा, इंथैल्पी जो है एक एनर्जी है। इंथैल्पी क्या है, एक एनर्जी है, इतना समझ लीजिएगा, फिर तो लिखने में दिक्कत नहीं होगा। तो देखिए यहाँ पे समझिए, enthalpy is the measurement of enthalpy is the measurement of energy in a thermodynamic system. The sum of the internal energy and the product of the क्या है, the sum of the internal energy and the product of the pressure and volume of a thermodynamic system. तो देखिए इंथैल्पी क्या होता है मैं आप लोगों को समझाती हूँ लिख के। इंथैल्पी को हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं डेल्टा एच के, ये किसके बराबर होता है, delta U plus P V. Okay, इसके बराबर होता है क्या enthalpy. Delta U, delta U मतलब यू इंटरनल एनर्जी और plus and the product of the pressure and volume plus P into V. तो ये आप लोगों का क्या कहलाता है, इंथैल्पी कहलाता है। अगर याद रहेगा delta H equal to delta U plus P V होता है, तो क्या आप लिख नहीं सकते हैं the sum of the internal energy and the product of the pressure and volume of thermodynamic system. और इंथैल्पी क्या है, एक एनर्जी को मेजर करने का जरिया है। चलिए इंथैल्पी समझ गए। अब आप लोगों का किरचॉफ्स लॉ है, ये भी इंपॉर्टेंट है, इसको भी देख लीजिए। मतलब बहुत सारा क्वेश्चन देख लेंगे, अगर इसमें से कोई आता है तो आप लोग कर लीजिएगा। अब आएगा या नहीं इस वीडियो में मैं गारंटी नहीं ले सकती हूँ, लेकिन हाँ आ सकता है, क्योंकि केमिस्ट्री में मेरा गारंटी लेना थोड़ा सा मुश्किल होता है, क्योंकि मैं क्वेश्चन बैंक देखी हूँ, क्वेश्चन ही मैच नहीं कर रहा था। लेकिन फिर भी ये सारा क्वेश्चन कर लीजिए, आप लोग के एग्जामिनेशन में कुछ ना कुछ तो कहीं ना कहीं फ़ायदा कर ही जाएगा। इसके बाद क्या है, Kirchhoff's law. Kirchhoff's law describe the enthalpy of a reaction variation with temperature, temperature changes. तो किरचॉफ्स लॉ क्या बताता है, किरचॉफ्स लॉ बताता है उस, उसका इंथैल्पी जो है ना वो टेम्परेचर के साथ कैसे चेंज होता है। किरचॉफ्स लॉ क्या बताता है, किरचॉफ्स लॉ बताता है इंथैल्पी टेम्परेचर के साथ कैसे चेंज होता है। In general enthalpy of any substance increases with temperature, which means both the product and the reactants enthalpy increases. Okay, तो किरचॉफ्स लॉ क्या बताता है, कुछ नहीं, किरचॉफ्स लॉ बताता है क्या कि इसे जो इंथैल्पी होता है ना वो टेम्परेचर के साथ कैसे बढ़ेगा या घटेगा। तो हम लोग का जो जनरल में जनरली जो होता है ना वो इंथैल्पी ऑफ कोई भी सब्सटेंस का अगर टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो उसका इंथैल्पी भी बढ़ता है, which means both the product and the reactants enthalpy increases. चलिए देख लिए अब नेक्स्ट क्या है, अब वांट हॉफ डिफरेंशियल मेथड देख लीजिए, ये क्या है। As we know that the rate of reaction varies as the nth power of the concentration of the reactant where n is the order of reaction. तो आप लोगों का जो रेट ऑफ रिएक्शन होता है ना वो वेरी करता है nth power of concentration of the reactant के, एन जहाँ की हम लोग का ऑर्डर ऑफ रिएक्शन होता है। ये हम लोग का क्या था, ये describe a method of determination of order of reaction. तो ऑर्डर ऑफ रिएक्शन का मेथड क्या क्या है, देखिए हम लोग जो भी मतलब कि बहुत सारे chemistrysubsidiary का क्वेश्चन देख रहे हैं जो कि 2019 में पूछा गया है। Okay, describe a method of determination of order of reaction. Order of reaction निकालने का कितने मेथड है, मेथड है, तो order of difference, order of reaction निकालने का चार मेथड है। पहला इनिशियल रेट मेथड, दूसरा है ग्राफिकल मेथड, तीसरा है हाफ लाइफ मेथड और चौथा है वांट हॉफ डिफरेंशियल मेथड। तो आप लोग देख सकते हैं इनिशियल रेट मेथड, मेथड से कैसे निकालते हैं। In this method initial rate of reaction is determined by varying the concentration of one of the reactant while other are kept at constant. Okay, एक दूसरे को कांस्टेंट रख के बाकी का हम लोग उसका रेशियो निकाल के इनिशियल रेट मेथड से निकालते हैं। ग्राफिकल मेथड क्या है, ग्राफिकल मेथड में होता है हम लोग का क्या होता है basically, graphical method can be used when there is only one reactant. If the plot of the log, log versus T का ग्राफ होगा तो हम लोग मानेंगे ये फर्स्ट ऑर्डर का है, और वन बाई ए वर्सेस टी का होगा तो हम लोग बोलेंगे ये सेकेंड ऑर्डर का है। अगर वन बाई ए स्क्वायर का होगा तो हम लोग बोलेंगे थर्ड ऑर्डर का है। यही जीरो ऑर्डर की बात करें तो इसमें सीधा कंसंट्रेशन वर्सेस रिएक्टेंट का होता है। मतलब कि अगर आप लोग का कोई भी ग्राफ मिलता है लॉग वर्सेस टी है तो समझ जाइएगा फर्स्ट होगा, one by A versus T है तो समझ जाइएगा ये सेकेंड होगा। इस टाइप से आप लोग को ऑर्डर ऑफ रिएक्शन निकालना है। फिर हाफ लाइफ मेथड क्या होता है, this method is used only when the rate this method is used only when the rate law involve by only one concentration term. Graph of log versus log of 1 by 2 versus log of A gives a straight line with slope, with slope where n is the order of reaction. Determining the slope we can find the order n. Slope निकाल के हम लोग इसका ऑर्डर निकाल सकते हैं। ऐसे हाफ लाइफ मेथड निकालने का अगर कोई आप लोगों को बोल देगा इसका ऑर्डर ऑफ रिएक्शन निकालिए तो आप लोगों को ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है। क्या करना होगा देखिए ध्यान दीजिए, आप लोग मेरा बात सुन लीजिए। आप लोगों को अगर न्यूमेरिकल टाइप का क्वेश्चन आएगा तो आप लोग उसको कर लीजिएगा हैंडल। टी हाफ निकालिएगा। टी हाफ निकालने का आप लोगों का फर्स्ट ऑर्डर का टी हाफ निकालने का फॉर्मूला होगा, आप लोग को याद होगा zero point six nine three upon K log of A naught upon A. उससे टी हाफ निकालिएगा, टी हाफ इक्वल टू ये फॉर्मूला होगा तो के इक्वल टू दिस आ जाएगा। तो हम लोग के निकालेंगे तो ओके, देखिए इस टाइप का क्वेश्चन आता है ना तो ऐसे ऐसे आप लोगों को बन के आएगा। तो एक सेट लेके के निकालेंगे, फिर दूसरा सेट लेके के निकालेंगे। अगर दोनों का के का वैल्यू सेम आता है तो हम लोग बोलेंगे yes this is a first order reaction. अगर नहीं आता है तो फिर हम लोग के का वैल्यू निकालेंगे, लेकिन जीरो ऑर्डर का फार्मूला से A equal to A naught minus K T है तो यहाँ से के का वैल्यू आएगा। तो एक सेट बना के के वहाँ से निकालेंगे, फिर दूसरा सेट निकालेंगे के बना निकालेंगे, फिर अगर दोनों सेम आता है तो बोलेंगे ये जीरो ऑर्डर रिएक्शन है। अगर फिर भी सेम नहीं आता है तो फिर सेकेंड के लिए देखेंगे, फिर थर्ड के लिए देखेंगे। इस तरीके से हम लोग करके उसका ऑर्डर ऑफ रिएक्शन निकालते हैं। ओके, ऐसे ये सब आप लोग क्लास ट्वेल्थ में पढ़े ही होंगे कि मैंने तो क्लास ट्वेल्थ में ही पढ़ा था। चलिए उसके बाद क्या है, ये सेकेंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स है। सी एन माइनस जो है ना वो एक स्ट्रॉन्गर लिगेंड है। C N minus is a stronger ligand that F minus, while F minus is a stronger ligand that N H three explain. देखिए सी एच माइनस जो है ना वो एफ माइनस से स्ट्रॉन्गर है और एफ माइनस है ना वो एन एच थ्री से स्ट्रॉन्गर लिगेंड है। ऐसा क्यों है एक्सप्लेन करना है। तो चलिए देखिए क्या है। C N minus is a stronger ligand, C N minus stronger ligand है। This is because cyanide ion is a strong coordinating ligand and it possess ability to form sigma bond with metal and pi bond to pseudo halide. देखिए सी एन माइनस एक स्ट्रॉन्गर लिगेंड इसलिए है क्योंकि साइनाइड आयन जो है ना वो जो लिगेंड है वो किसका है, स्ट्रॉन्ग कोऑर्डिनेटिंग लिगेंड है। और जो है ना सी एन माइनस के पास एबिलिटी है वो सिग्मा बॉन्ड मेटल के साथ और पाई बॉन्ड स्यूडो हैलाइड के साथ बना सकता है। Also C N minus act as a strong ligand because it can accept electron from metal species. और सी एन माइनस जो है ना इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट भी कर सकता है किसी भी मेटल स्पीसीज से। और N H three stronger Lewis base है। ओके, ये एन एच थ्री जो है वो स्ट्रॉन्गर लुईस बेस है, as it has the tendency to donate. और N H three Lewis base है तो इसका काम क्या है, डोनेट करना।
और its lone pair of electron, but in case of N F three, but in case of N F three nitrogen is more electronegative to F. Okay, N F three में नाइट्रोजन जो है ना, nitrogen is more electronegative to F, which decreases the electron density on nitrogen to a small extent and hence basicity also decreases. Okay, तो ये आप लोगों का कंडीशन था। अब हम लोग देखेंगे, क्या देखेंगे और भी देखते हैं कौन कौन सा एक्सप्लेन वाला क्वेश्चन जो था ना वो वाला है। और एक बात याद रखिएगा, देखिए एक होता है आइसोथर्मल प्रोसेस, एक होता है आप लोगों का एडियाबैटिक प्रोसेस, एक होता है आइसोकोरिक होता है और एक होता है आइसोबारिक। तो किसमें क्या होता है बस थोड़ा सा ध्यान रखिए। अगर आप लोगों से कोई बोलेगा आइसोकोरिक प्रेशर प्रोसेस क्या होता है, तो आइसोकोरिक में बोलिएगा आप लोग का वॉल्यूम कांस्टेंट रहता है। ध्यान से सुनिए, आइसोकोरिक में वॉल्यूम कांस्टेंट रहता है, आइसोथर्मल में टेम्परेचर कांस्टेंट रहता है, आइसोबारिक में प्रेशर कांस्टेंट रहता है और एडियाबैटिक में हीट जो है ना, चेंज इन हीट, वो कांस्टेंट रहता है। तो आप लोग ये चारों प्रोसेस को याद रखिएगा, एक बार देख लीजिए। एडियाबैटिक प्रोसेस क्या है, in this process heat remains constant, heat इसमें कांस्टेंट रहता है। If the pressure and volume change the thermodynamic, thermodynamic system when there is a no exchange of heat between system and surrounding, then the change, then the change called adiabatic change. It follows Charles law, that means PV equal to constant. ये आइसोथर्मल प्रोसेस, तो आइसोथर्मल में क्या होता है, डेल्टा टी जो है ना, if the in the process pressure inversely proportional to the, देखिए ये कैसे ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल है दिस रेट कैसे जानते हैं, यहाँ ध्यान दीजिए। आप लोग आइसोथर्मल में क्या होता है, देखिए ध्यान से, आइसोथर्मल में क्या होता है, टेम्परेचर कांस्टेंट होता है और आप लोगों को आइडियल गैस इक्वेशन पता होगा क्या होता है, PV equal to N R T. ये टेम्परेचर कांस्टेंट है और ये आर तो गैस कांस्टेंट ऑलरेडी है और N number of moles constant ही होता है, तो P V equal to constant आ गया, मतलब P is inversely proportional to V. Okay, तो यही हम लोग का क्या होता है आइसोथर्मल प्रोसेस। तो आप लोगों से अगर आइसोथर्मल प्रोसेस भी पूछेगा तो आप लोग हैंडल कर लीजिएगा। ओके, फिर आइसोटोप एक्सचेंज रिएक्शन है, ये रहने दीजिए। और क्या क्या क्वेश्चन है देख लेते हैं। Half life period of zero order reaction and first order reaction. तो हाफ लाइफ आप लोग को निकालना है जीरो ऑर्डर के लिए भी और फर्स्ट ऑर्डर के लिए। तो रेट कांस्टेंट के देखिए आप लोग को एक जीरो ऑर्डर का अभी पता होगा क्या होता है, उसका फॉर्मूला एक जीरो ऑर्डर के लिए होता है, वो होता है आप लोगों को A equal to A naught minus K T. Okay, ये सभी को याद रहता है जीरो ऑर्डर के लिए A equal to A naught minus K T. तो यहाँ से आप लोगों को क्या करेंगे, ये के टी इधर ले जाएंगे तो ए नॉट माइनस ए हो जाएगा और आप लोगों का टी के का वैल्यू क्या हो जाएगा, A naught minus A upon T, यहाँ आर के टर्म में है। ओके, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। ये हाफ लाइफ निकालना है तो आप लोगों को क्या करना होगा, टी हाफ के लिए ये आर का जो वैल्यू है ना वो आर नॉट बाई टू रखना होगा। तो हम लोग R naught minus R naught by two तो क्या हो जाएगा आर नॉट बाई टू। तो यहाँ से हम लोग का टी हाफ का वैल्यू कंसनट्रेशन ये है तो टी हाफ का वैल्यू दिस है, तो हम लोग आर नॉट इंटू ये रखेंगे और फिर हम लोग का वैल्यू आ जाएगा क्या, R naught upon two K okay ये तो डिराइव किए हैं ऐसे ऐसे आप सभी को याद ही होगा जो टी हाफ का फॉर्मूला होता है, टी हाफ का जीरो ऑर्डर के लिए रिएक्शन के लिए, वो हम लोग ए नॉट बाई टू के याद किए रहते हैं। यहाँ पे ए के जगह पे आर लिखा हुआ है, ओके। जैसे हम लोग क्लास ट्वेल्थ में पढ़े थे ना, तो वहाँ पे ए नॉट पढ़े थे, तो फिर ए नॉट ही याद रहता है, कोई दूसरा टर्म आता है तो फिर थोड़ा सा आप लोगों को दिक्कत होता होगा, ओके। ऐसे सारे कोचिंग इंस्टीट्यूट में तो अलग अलग पढ़ाया जाता है, तो आप लोगों का उसका डोन क्या कहते हैं, डिनो डिनोट डोनेशन का, डोनेशन क्यों सॉरी वो क्या बोलते हैं उसको, denote, okay. दस half life period form of zero order reaction is directly proportional to the initial concentration of directly proportional to the initial concentration of the reactant and inversely proportional to the rate constant. और फिर फर्स्ट ऑर्डर के लिए, फर्स्ट ऑर्डर के लिए टी का फॉर्मूला ये होता है, तो के, के नॉट के जगह पे क्या, के के जगह पे क्या रखेंगे, के के जगह पे K naught by two, sorry R यहाँ लिया गया है, आर की जगह पे क्या रखेंगे, आर नॉट बाई टू, और बस हम लोग इसे टी हाफ का फॉर्मूला निकाल देंगे। तो टी हाफ का फॉर्मूला आता है zero point six nine three upon K. तो हम लोग यहाँ से बोल सकते हैं half life for first order reaction is constant, that means independent of initial concentration of the reacting species. तो आप लोगों को अगर हाफ ऑर्डर रिएक्शन निकालने के लिए आता है जीरो ऑर्डर या फर्स्ट ऑर्डर के लिए, तो आप लोग निकाल लीजिएगा, कोई भी दिक्कत नहीं होगा। बफर सोल्यूशन क्या होता है ये भी समझ लीजिए, बफर सोल्यूशन ही था ना, हाँ देखिए बफर सोल्यूशन अगर आप लोग का एसिड और बेसिक, बेसिक एसिड ज़्यादा खा लिए या फिर बेसिक खा लिए तो बढ़ जाता है, तो जिसको कंट्रोल करने के लिए हम लोगों का जो पीएच के वैल्यू को कंट्रोल लगता है उसी को हम लोग बोलते हैं बफर सोल्यूशन। ये दो टाइप का होता है, एसिडिक बफर और basic, basic buffer. Acidic buffer कैसे बनता है, एसिडिक बफर बनता है weak acid plus strong base से, और बेसिक बफर कैसे बनता है, weak base plus strong acid से, ओके। और डेफिनेशन वगैरह ज़्यादा पढ़ना होगा तो आप लोग यहाँ से पढ़ लीजिएगा, फाइन। मतलब बहुत सारा क्वेश्चन इसी में आप लोग कितना सारा कंसेप्ट क्लियर करवा दिया गया, इसमें से कोई भी आएगा तो आप लोग बना लीजिएगा। So that the half life period of a second order reaction is inversely proportional to the initial concentration. तो आप लोग इसमें क्या दिखाना है, टी हाफ जो है ना वो सेकेंड ऑर्डर रिएक्शन के लिए निकालना है। तो कुछ नहीं, आप लोग जैसे मैं अभी A equal to A naught minus K T zero order के लिए था, ठीक है, और इसके लिए क्या था फर्स्ट ऑर्डर के लिए, के लिए T equal to zero point six nine three upon K log of A naught by A. उसी तरीके से सेकेंड ऑर्डर के लिए भी टी का फॉर्मूला होगा, तो वहाँ पे आप लोग को जहाँ पे ए, ए रहेगा या फिर आर रहेगा वहाँ पे आप लोग को आर नॉट बाई टू रख देना, फिर बन जाएगा। यहाँ सेकेंड ऑर्डर रिएक्शन के लिए टी का फॉर्मूला होता है X upon K into A into A minus X, एक एक्स के जगह पे हम लोग ए बाई टू रख देंगे और हम लोग यहाँ से टी हाफ का फॉर्मूला निकालते हैं तो one by K into one by A आता है। दस half life period of the second order reaction is inversely proportional to the initial concentration. तो आप लोग इस तरीके से निकाल लीजिएगा, ओके। कुछ भी पूछेगा तो। फिर ये क्या है, फेज वाला है ये शायद, हाँ फेज रूल जो होता है ना वो क्या होता है, P plus F equal to C plus two, या फिर बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे भी याद करते हैं, एफ, एफ को इधर ले जाते हैं माइनस में, तो P equal to C minus F plus two. तो याद रखिएगा फेज रूल क्या कहता है, फेज रूल हम लोग का क्या है, ये पूछेगा कल एग्जाम में। पी इक्वल टू जो है ना वो क्या होता है, C minus F plus two. P क्या होता है, number of phase of the material, F क्या होता है, डिग्री ऑफ फ्रीडम, सी क्या होता है, नंबर ऑफ कंपोनेंट, और टू तो एक टू कांस्टेंट है ये। तो ये आप लोगों का फेज रूल था, यहाँ से पढ़ लीजिएगा, ज़्यादा विस्तार में जानना होगा। ऐसे ये लाइन देखिए, अगर कुछ नहीं आता है तो ये तो याद रहेगा ना, P equal to C minus F plus two, और ये चार लाइन में एक, एक लाइन में लिखिएगा पी दिस है, एफ दिस है, सी दिस है, ऐसे करके चार लाइन ऐसी करके, मतलब कि पेज भरने का एक तरीका मैं आप लोग को बता दी हूँ। और ये आइस वाटर सिस्टम के लिए क्या दिया गया है, बनाया गया है, इसको क्या बोलते हैं, फेज डायग्राम। ओके, तो ये आप लोग देख लीजिए। चलिए, और ये जो नोट्स से मैं आप लोगों को पढ़ा रही हूँ ना, ये नोट्स मैं टेलीग्राम पे शेयर कर दी हूँ। डिग्री ऑफ फ्रीडम क्या होता है, the degree of freedom of a system are defined as the total number of independent, total number of coordinates और independent quantities required to describe the configuration of a system completely. किसी भी सिस्टम को डिस्क्राइब करने के लिए इंडिपेंडेंट जितने भी क्वांटिटीज की रिक्वायरमेंट होती है उसे ही हम लोग डिग्री ऑफ फ्रीडम बोलते हैं। इसका फॉर्मूला होता है थ्री एन माइनस के। मोनोटोनिक, मोनोटोनिक, मोनोटोनिक के लिए एन जो है वन का वन आता है तो मोनोटोनिक के लिए डिग्री ऑफ फ्रीडम थ्री हो जाता है। फिर डायटोमिक के लिए एन का वैल्यू टू आएगा तो उसका डिग्री ऑफ फ्रीडम फाइव हो जाता है। और फिर ट्राईएटॉमिक के लिए डिग्री ऑफ फ्रीडम जो है ना वो एन हम लोग थ्री लेंगे तो हम लोग का इसका सिक्स आ जाएगा, तो ट्राईएटॉमिक का हम लोग का सिक्स हो जाता है। ऐसे आप लोग को याद होगा डिग्री ऑफ फ्रीडम तीन पाँच छः होता है, मोनोटोनिक के लिए तीन, डायटोमिक के लिए पाँच और ट्राईएटॉमिक के लिए छः। ओके, नंबर ऑफ पेजेस भी देख लीजिए। तो चलिए आज के वीडियो में हम लोग क्या देखें, chemistrysubsidiary के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो एग्जामिनेशन में आ सकते हैं उसका हम लोग सॉल्यूशन देखें। और आप लोग को एक न्यूज़ बता दी जिसे आप लोग टेलीग्राम पे ये जो भी मैं नोट्स आप लोग को पढ़ा रही हूँ ना, ये आप लोग को टेलीग्राम पे मिल जाएगा। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then bye. I hope आप लोग को आज के वीडियो से कुछ ना कुछ सीखने को जरूर मिला होगा और ये कल आप लोग एग्जामिनेशन में जरूर हेल्प करेगा। ठीक है, चलिए थैंक यू, बाय।